हेलो गाइस, मैं mehul शर्मा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल chemistry with mehul में। जैसा आप जानते हैं, अभी हम पिछली video में बात कर रहे थे IUPAC naming की। तो IUPAC naming में हमने कुछ एग्जांपल्स देख लिए थे IUPAC naming के। आज हम बात करने वाले हैं कुछ और एग्जांपल्स फंक्शनल ग्रुप के कारण, फंक्शनल ग्रुप के एग्जांपल्स के बारे में बात करने वाले हैं अब हम। तो देखिए, हम पहले एग्जाम्पल की बात करें अगर हम, तो देखिए अब हम यहाँ पे एग्जाम्पल है C H three single bond C H two single bond C H O. तो मैं आपको बताया था फंक्शनल ग्रुप, ये किसका फंक्शनल ग्रुप है? ये है आपका एल्डिहाइड। क्या होता है ये? एल्डिहाइड। तो एल्डिहाइड के लिए हम क्या यूज करते हैं? एल्डिहाइड के लिए हम यूज करते हैं ए एल, ए एल, ठीक है। तो अब देखिए ए एल क्या है इसका सरनेम है, ए एल क्या है इसका सरनेम है। तो देखिए अब इसका नाम क्या होगा, अब इसका नाम देखें तो इसका नाम देखें क्या होगा। आप देखिए, तो अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अब हम C H three single bond C H two single bond C H O. तो अब देखिए कितने कार्बन की चेन है, कितने कार्बन की चेन है, तीन कार्बन की चेन है। देखो पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, तीन कार्बन की चेन है। तीन कार्बन के लिए क्या यूज करते हैं हम? हम यूज करते हैं prop, P R O P, prop. तीन कार्बन के लिए क्या यूज करते हैं हम? यूज करते हैं prop. तो अब देखिए सारे सिंगल बॉन्ड है, सारे कार्बन आपस में सिंगल बॉन्ड में जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो जब भी सिंगल बॉन्ड होता है तो क्या होता है, अगर आप भूल गए तो मैं आपको दोबारा लिख दूं, सिंगल बॉन्ड होता है तो एन, डबल बॉन्ड होता है तो ईन, और ट्रिपल बॉन्ड होता है तो आइन, ठीक है। तो सारे सिंगल बॉन्ड में जुड़े हुए हैं तो होगा एन, प्रोपेन, और यहाँ पे आ जाएगा अल, प्रोपेन अल, ठीक है। तो अब आपकी ये naming हुई है, पर इसके अंदर एक छोटा सा ट्विस्ट है, एक छोटा सा आपका ट्विस्ट आएगा इसके अंदर बस। वो ट्विस्ट क्या है, फंक्शनल ग्रुप जब भी आप लगा रहे हैं, जब भी आप फंक्शनल ग्रुप लगा रहे हैं तो आपको ना जब पूरा नाम लिख दिया, आपने प्रोपेन लिख दिया, उसके बाद जो आपका फंक्शनल ग्रुप है, अगर वॉवल्स आता है, अगर वॉवल्स आते हैं, सर जी वॉवल्स क्या होते हैं हमें नहीं पता, ए ई आई ओ यू, अगर आपका जो नाम है, जो आपका नाम है खत्म हो जाता है, उसके बाद अगर आपका जो कोई भी फंक्शनल ग्रुप वॉवल से शुरू होता है, यानी कि ए ई आई ओ यू से शुरू होता है, तो आपको ये जो है ना लास्ट में जो ये है लास्ट वाला नंबर, उसको आपको हटा देना है। जैसे हम बात करें ये किससे शुरू हो रहा है, वॉवल से शुरू हो रहा है, ए से शुरू हो रहा है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा प्रोपेन अल, प्रोपेन अल, ई हट जाएगा यहाँ से, यहाँ से ई हट जाएगा। क्यों? क्योंकि आपका किससे शुरू हो रहा है, वॉवल से शुरू हो रहा है। समझ आया? अगर समझ आया तो इसको नोट करिए। हम इसके एक दो एग्जाम्पल और देखते हैं, नोट करिए। तो अब देखिए अब यहाँ पे लिखा है, देखिए कीटोन जो है, कीटोन का जो आपका फंक्शनल ग्रुप होता है वो होता है यहाँ पे कार्बन चेन, या जो है ना आपके, आपके यहाँ कार्बन चेन है, यहाँ पे कार्बन चेन होगी, यहाँ पे कार्बन चेन होगी, ठीक है। अब यहाँ पे एलाइलिक हो या एराइलिक हो, अब एलाइलिक और एराइलिक क्या होता है, ठीक है। देखो अगर हम बात करें, अगर आपकी सी एच थ्री वाली होती है सिंपल, या सी एच थ्री होती है, इसको बोलते हैं एलाइलिक, एलाइलिक। पर हम बात करें बेंजीन रिंग, जब कभी बेंजीन आ जाता है तो होता है वो एराइल, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एलाइलिक या एराइलिक कुछ भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे अगर ये होता है, ये फंक्शनल ग्रुप है, तो उसके लिए हम यूज करते हैं O N E one. Aldehyde, aldehyde का फंक्शनल ग्रुप होता है ये, ठीक है, इसके लिए हम यूज करते हैं ए एल। carboxyllicacids के लिए C double bond O H, इसको यूज करते हैं ओइक एसिड। और ऐसी alcohol यानी कि ओ एच, इसके लिए यूज करते हैं ओ एल। तो इसके कुछ हमने एग्जाम्पल लिए हैं, तो वो देखिए एग्जाम्पल। पहला एग्जाम्पल है C S three single bond C double bond O C S three. तो आप आपको सबसे पहले कुछ नहीं देखना, आपको देखना है कि यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप कौन सा लगा है। यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप कौन सा लगा है, यहाँ पे लग रहा है C double bond O. C double bond O किसका होता है? कीटोन का। सी डबल बॉन्ड ओ किसका होता है? कीटोन का। यानी कि आपको क्या लगाना है? ओ एन ई ऑन लगाना है, ठीक है। तो अब देखिए कितने कार्बन है टोटल, टोटल कार्बन है तीन। तीन कैसे है सर जी? पहला, दूसरा, तीसरा, तीन कार्बन, ठीक है। तो अब देखिए तीन कार्बन के लिए क्या यूज करते हैं, मैं आपको बताया था, एक के लिए meth, दो के लिए eth, तीन के लिए prop. तीन के लिए क्या यूज करते हैं? prop. तो यहाँ पे prop के लिए हम यहाँ पे यूज करेंगे prop, तो यहाँ पे आ जाएगा prop. सारे के सारे आपके किसमें है? सारे के सारे जितने भी हैं आपके सिंगल बॉन्ड में है, तो prop एन, prop एन। और ये किससे शुरू होगा? ये होगा ओ एन ई ऑन से, यानी कि आपका किससे शुरू हो रहा है? वॉवल्स से। तो जब भी वॉवल होगा तो लास्ट में जो ई है वो कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? प्रोपेन ऑन, प्रोपेन ऑन। ये आपका हो गया इसकी naming. इजी थी naming, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए दूसरा आपका एग्जाम्पल है, देखिए दूसरा एग्जाम्पल देखिए, C S three C A double bond O H. यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप आपको देखना है, फंक्शनल ग्रुप क्या है यहाँ पे आपका? C double bond O H. C double bond O H किसका होता है सर जी? ये मुझे दिख रहा है कार्बोक्सिलिक एसिड का, कार्बोक्सिलिक एसिड का। कार्बोक्सिलिक एसिड के क्या सरनेम क्या यूज करेंगे हम? यूज करेंगे ओइक एसिड। क्या यूज करेंगे? ओइक एसिड। तो यहाँ पे देखिए इसका नाम क्या होगा, कितने कार्बन है? टोटल कार्बन है दो। दो के लिए क्या यूज करते हैं हम? eth. दो के लिए क्या यूज करते हैं हम? eth. तो यहाँ पे आ जाएगा eth, ठीक है, eth. अब यहाँ पे क्या यूज होगा? सारे सिंगल बॉन्ड में है, बिल्कुल। यहाँ पे आ जाएगा एन, इथेन, इथेन। और यहाँ पे क्या यूज होगा? ओइक एसिड। क्या यूज हो जाएगा? ओइक एसिड, यानी कि क्या यूज हो जाएगा ये? इथेनॉइक एसिड। क्या बन जाएगा ये? इथेनॉइक एसिड। और इसका मैं आपको एक बाहर की चीज और बता दूं, एक्सटर्नल चीज जो है, इसका जो है ना एक और नाम से जानते हैं, इसका कॉमन नेम होता है। जैसे कोई बच्चा है, ठीक है, जिसका नाम घर में सोनू है, घर में नाम उसका सोनू है, पर स्कूल में जाके क्या बोला जाता है उसको? मोहन, ठीक है। तो ऐसे ही ये जो है इथेनॉइक एसिड, इसको जो है स्कूल में तो बोला जाता है इथेनॉइक एसिड, पर घर में कौन बुलाता है इसको? इसको घर में बुलाते हैं एसिटिक एसिड। क्या बोलते हैं इसको? एसिटिक एसिड, ठीक है, अब देखिए समझ आया आपको, ये इथेनॉइक एसिड भी आपको जो है naming समझ आ गई है। अब बात करें अब हम एल्कोहल्स की, बात करें अगर हम एल्कोहल्स की, alcohol का क्या है, C H three C H two O H, C H three single bond C H two single bond O H. तो यहाँ पे देखिए ये है। तो अब देखिए इसका आप naming कैसे करेंगे। इसकी naming करने के लिए सबसे पहले देखिए यहाँ पे कार्बन चेन कितनी है, दो कार्बन की चेन है। दो कार्बन के लिए यूज़ करते हैं हम, दो कार्बन के लिए यूज़ करते हैं eth, दो कार्बन के लिए क्या यूज़ करते हैं, eth. अब यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप क्या है, फंक्शनल ग्रुप है आपका ओ एच, और ओ एच किसका फंक्शनल ग्रुप होता है, ओ एच होता है आपका एल्कोहल्स का, और इसके लिए क्या यूज़ करते हैं हम, ओ एल। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका ये eth एन ऑल, इथेन ऑल, क्या बन जाएगा, इथेन ऑल बन जाएगा। इथेनॉल कैसे बनेगा, दो कार्बन, दो कार्बन की चेन सारे सिंगल बॉन्ड में है तो एन और लास्ट में ओ एच ग्रुप है यानी कि ओ एल लग जाएगा। तो क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा इथेनॉल। क्या बन जाएगा, इथेनॉल। ये है आपकी एल्कोहल्स की naming. तो आपको ये naming समझ आई अच्छी तरीके से। अगर आपको naming समझ आई है, पहले इसको नोट करिए आप एक बार, कर लिया। तो अब देखिए अगर आपको naming समझ आई है तो video को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेगा, और हम आपके लिए ऐसी और मज़ेदार जो एग्जांपल्स हैं और मज़ेदार ट्रिक्स जो हैं naming की होगी, हम आगे जो है बहुत सारे ऐसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है जिसमें बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, तो उसमें हम बहुत सारी video हैं जो हम लाते रहेंगे। तो अगर आपको video अच्छी लग रही है video को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं आपको अगली video में, तब तक के लिए गुड बाय।